हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ Shweta. Welcome to my channel shweta's kitchen and lifestyle. आज की रेसिपी है haldi ka halwa. तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और बनाते हैं haldi ka halwa. Haldi ka halwa बनाने के लिए हमें इन सारी सामग्री की ज़रूरत पड़ेगी। यहाँ मैंने 150 ग्राम सूखी साबुत हल्दी का यूज किया है, जिसे मैंने इस तरीके से बारीक कूट कर तोड़ लिया है। साबुत हल्दी को इस तरीके से छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ लेंगे। इस तरीके की साबुत हल्दी मार्केट में आसानी से मिल जाती है। 75 ग्राम यहाँ मैंने जीरा लिया है, अजवाइन 25 ग्राम है, 75 ग्राम यहाँ मैं अदरक का यूज़ कर रही हूँ। 800 ग्राम गुड़ है जिसे मैंने छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ दिया था। यहाँ मैंने ड्राई फ्रूट्स लिए जिसमें 15 काजू और 20-25 बादाम, थोड़े से किशमिश और नारियल को इस तरीके से देखिए छोटे-छोटे टुकड़ों में मैंने काट लिया है और ये थोड़े से खजूर हैं। ड्राई फ्रूट्स अपने हिसाब से कम या ज़्यादा जो भी आपके घर में अवेलेबल हो वो आप डाल सकते हैं। देखिए इस तरीके से मैंने हल्दी को छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ लिया था। हल्दी के टुकड़ों को और अजवाइन को मैं रात भर पानी में फूलने के लिए छोड़ दूंगी। दोनों में अच्छी तरीके से ऊपर तक पानी डाल देना है। जीरे को यहाँ पे दूध में भिगोकर छोड़ना है। अच्छी तरीके से ऊपर तक दूध डाल देंगे इसमें। जीरा, अजवाइन और हल्दी अच्छी तरीके से फूल चुका है, लेकिन हम जीरे को और अजवाइन को एक साथ मिक्स करके पीस लेंगे बारीक। जीरा और अजवाइन काफ़ी टाइम लेता है पीसने में, लेकिन हमें बहुत ही बारीक इसे पीसना है, तो पानी डालकर इसमें अच्छी तरीके से इसे पीस लेंगे। दोनों को एक साथ मिक्स करके पीस सकते हैं हम। जीरे में और मैंने थोड़ा सा पानी डाला था और इसे काफ़ी बारीक मैंने पीस लिया है। अब मैं इसी में हल्दी और अदरक के टुकड़े को डालकर अच्छी तरीके से पीस लूँगी। हल्दी को पीसने में काफ़ी पानी यूज होता है, तो इसे भी बहुत ही महीन पीस लें। अदरक को भी इसमें मैं डाल रही हूँ। काजू और बादाम को भी मैं मिक्सी के जार में हल्का दरदरा पीस लूँगी। आप चाहें तो इसे काट कर भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं इसे दरदरा पीस लूँगी इस तरीके से। ये देखिए अदरक और हल्दी का पेस्ट तैयार है, साथ ही अजवाइन और जीरे का भी पेस्ट तैयार है। एक कढ़ाई में मैंने घी को गर्म कर लिया है। अब इसी में मैं दोनों पेस्ट को डाल दूंगी।
डालते समय थोड़ी सावधानी से डालें, ये थोड़ा छिटकता भी है। गैस की फ्लेम को हमेशा हम मीडियम ही रखेंगे और चलाते समय भी इसे बहुत ही सावधानी बरतनी है क्योंकि ये बहुत ही छिटकता है। अब मैं जीरा और अजवाइन का पेस्ट भी डाल रही हूँ इसमें। इस हलवे को बनाने में काफ़ी टाइम लगता है, तो अगर आप पेशेंस के साथ इसे धीमी आंच पे पकाएंगे तो ये काफ़ी टेस्टी बनता है। मैंने दोनों बर्तन को हल्का सा धोकर इसमें पानी डाल दिया और अच्छी तरीके से इसे मिक्स करके फिर से इसे ढककर पकाऊंगी। ये हलवा जितना अच्छा फ्राई होगा ये उतना ही टेस्टी बनेगा। इसमें से खुशबू आने लगी है, हल्दी फ्राई हो चुका है थोड़ा। इसे मैंने ढककर मीडियम फ्लेम पे आधे घंटे तक फ्राई किया है। आप देख सकते हैं इसका कलर चेंज हो रहा है। आधे घंटे फ्राई होने के बाद मैं इसमें गुड़ डाल दूंगी। गुड़ को हमें इसी तरीके से डालकर और इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर देना है। गुड़ अपने आप पिघलकर और इसमें मिक्स हो जाएगा। गुड़ मिक्स हो चुका है। अब मैं इसमें थ्री टेबल स्पून घी डाल दूंगी। 45 मिनट हो चुके हैं इसको फ्राई करते हुए और मैंने इसमें सारे ड्राई फ्रूट्स डाल दिए हैं। हमें इसे चलाते रहना है बीच-बीच में और मीडियम फ्लेम पे ही रखना है। ठंड के मौसम के लिए ये हलवा बहुत ही परफेक्ट होता है। हल्दी, अजवाइन, जीरा मैंने इसमें यूज किया है जो कि हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छा होता है और ठंड के मौसम में शरीर को काफ़ी गर्म रखता है। हल्दी के हलवे को बनाने में एक घंटा पूरा टाइम लग चुका है। आप इसे बाहर भी रखकर आठ दस दिनों तक खा सकते हैं या फिर फ्रिज में आप इसे रखकर पंद्रह बीस दिनों तक यूज कर सकते हैं। जब भी खाना हो आप इसे थोड़ा गर्म कर लें और उसके बाद इसे खाएं। इसमें मैंने थ्री टेबल स्पून घी फिर से डाला है। गुड़ हम आधे घंटे के बाद ही डालेंगे या फिर अच्छी तरीके से जब भी हल्दी में खुशबू आने लगे और चारों तरफ हल्दी की खुशबू फैलने लगे तभी इसमें हम गुड़ डालेंगे। और गुड़ डालने के बाद भी हम आधे घंटे के लिए इसे फिर से अच्छी तरीके से फ्राई करेंगे। जितना अच्छे से हल्दी फ्राई होगा, पकेगा, हलवा उतना ही टेस्टी बनेगा। ये देखिए हलवा बनकर तैयार है। आप इसमें ड्राई फ्रूट्स और घी अपने इच्छा के अनुसार ज़्यादा या कम डाल सकते हैं, लेकिन यहाँ मैंने परफेक्ट अंदाज़ बताया है। आप इसे ज़रूर ट्राई करें।